स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे Optical Disk और ऑप्टिकल मीडिया के बारे में कि 2022 में इसका कोई काम है भी या नहीं। तो सबसे पहले समझिए कि Problem क्या है। Problem ये है कि डेटा जो है, यानी कि आपके Computer के अंदर जो है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना ही Computer के। मतलब अभी अगर आप जवानी है और आपका डेटा का कोई मतलब नहीं पता चल रहा है, जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ेगा वो पता चलेगा डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे उम्र बढ़ता है, जो फोटोज़ आपने पहले बचपन में लिए वो ज़रूरी था, बहुत सारे सॉन्ग्स आप कलेक्ट करते हो और बाद में पता चलता है वो सब सॉन्ग खोजते रह जाते हैं। पहली बात आपको नाम नहीं याद रहता, दूसरी बात वो आपको बहुत पसंद रहता है या किसी छोटे आर्टिस्ट का था, किसी स्ट्रीमिंग सर्विस में नहीं मिलता, खोजते रहिए, बहुत सारी चीज़ होता है। प्लस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हो जाए, प्रॉपर्टी पेपर्स हो जाए, बहुत सारा चीज़ ऐसा होता है जिसमें डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जैसे ज़्यादा आपको उम्र बीतेगा, Computer के आर पार आप जाते रहिए कि अरे Computer है कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। और खासकर में जो लोग वर्किंग रहते हैं उनको पता रहता है कि भाई Computer उड़े कोई दिक्कत नहीं, हार्ड डिस्क उड़ता है तो बैंड बज जाती है। तो ये एक सीरियस बात समझिए। और डेटा के मामले में ये समझिए, डेटा एक और तिगड़म वाला चीज़ लगाता है कि जितना वो पुराना होता जाता है उतना उसका वैल्यू बढ़ते चला जाता है। यानी कि आपका मतलब मान लीजिए क्लास टेन का कोई फोटोज़ है, दोस्त लोग के साथ है, वो अभी कोई खास आपके वैल्यूएबल नहीं है, लेकिन जब आपका बढ़ोतरी चढ़ जाएगा तब उसकी कीमत बहुत होगी। उस फोटो के लिए आप कितनों पैसा दे देंगे कि भाई मैं एक वीडियो देखना चाहता हूँ कि मैं पहले कैसा था, कैसा दिखता था, मतलब क्या पुरानी यादें, उसका कीमत बढ़ता है। और बहुत सारे और फाइल्स में भी होता है कि इन्वेस्टमेंट फाइल्स हो गए, बहुत सारा चीज़ होता है जो लोग बैकअप करके रखते हैं, वो सब जितना पुराना होगा उतना वैल्यूएबल होते चला जाता है। तो इस ये समझना बहुत ज़रूरी है। और इसमें ये समझिए कि <laughs> दुनिया में सिर्फ दो ही तरह के लोग होते हैं, एक जिनका डेटा उड़ चुका है, दूसरा जिनका डेटा उड़ने वाला है, या कोई तीसरा तरह का नहीं होता है। तो हिसाब वही समझिए कि ये एक ऐसा चीज़ है जब उड़ जाता है उसी के बाद लोगों को पता चलता है कि अरे वो कितना वैल्यूएबल था, चाहे वो हार्ड डिस्क में उड़े, डिस्क उड़ जाए, आपका आर्काइव कहीं रखा गया है वो उड़ जाए, उसके बाद पता चलता है कि ये कितना इंपॉर्टेंट था। क्योंकि शुरू शुरू में सबको लगता है अरे Computer ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ेगा आप वर्क करने लगेंगे, पता चल जाएगा कि डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Computer तो आता जाता रहता है। तो सबसे बड़ा खतरा क्या है डेटा को? ठीक है, मैं बता रहा हूँ डेटा उड़ जाता है और एकदम गारंटी दे रहा हूँ कि या तो आपका डेटा उड़ चुका है या उड़ने वाला है। तो ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए समझिए कि बहुत सारा Danger है। एग्जाम्पल के तौर पे मैग्नेटिज्म जो है स्टेबल नहीं है, यानी कि आपका जितना हार्ड ड्राइव्स होता है उसको अगर आप निकाल के रख देते हैं वो ज़्यादा टाइम नहीं टिकने वाला है। बहुत खुशकिस्मत रहे तो पाँच छः साल से ज़्यादा नहीं टिकने वाला है। और उसमें अलग अलग लोगों का अलग अलग रिजल्ट आता है। कुछ लोगों का है कि भाई इसको अगर आप बीच बीच में चलाते नहीं रहे वो उड़ जाएगा, कुछ लोग का है भाई अगर छोड़ देते हैं तो दस किसी तरह खुच रहा है। लेकिन मतलब रियलिस्टिकली कोई भी कंपनी लॉन्ग टर्म आर्काइव नहीं करने वाली जब तक आप ऐसा नहीं करो कि एक हार्ड डिस्क यहाँ रखे हो, एक हार्ड डिस्क उधर रखे हो, और हर मतलब सही है एक साल में आप उसको चेक करते रहते हैं कि वो हार्ड डिस्क जिंदा बचा भी है कि नहीं, क्योंकि अगर उड़ गया ठीक है तो दूसरा आपका एक्टिव रहेगा, उससे आप तुरंत बैकअप करके क्लोन बना लीजिएगा। तो मैग्नेटिज्म स्टेबल नहीं होता, तो उसका फ़र्क पड़ता है आपका एच डी डी यानी हार्ड डिस्क ड्राइव में, और मैग्नेटिक टेप जो कि अ, मतलब ये कॉर्पोरेट वर्ल्ड में इस्तेमाल करते हैं, जैसे एल टी ओ टेप्स कहते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि वो टिकता नहीं है, तो L T O tapes industrial world में क्यों यूज़ होता है, मतलब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में क्यों इस्तेमाल होता है? कारण यह है कि वो इतना रहता है कि दस पंद्रह साल तक का उसका लाइफ रहता है, मतलब वो फिक्स तौर पे कि दस पंद्रह साल से पहले उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला है, और जैसे ही दस हो जाता है तो उसके बाद उसे फिर से माइग्रेट किया जाता है कि जैसे मान लीजिए दस साल पहले का आपका टेप है, दस साल होने वाला है, आपका सॉफ्टवेयर आपको अलर्ट कर देगा, भैया आपका हो गया दस साल उसका, तो आप उसका डेटा निकाल के नए वर्जन के टेप में उसे डाल के आगे कैरी फॉरवर्ड करेंगे, जिसे माइग्रेशन कहा जाता है। वो डेटा पे समझिए लोग लगे रहते हैं, जितने भी आपका कंपनी हो गया, जैसे आईबीएम हो गया, डेल हो गया, एचपी हो गया, ये सब का मतलब एक पूरा डिपार्टमेंट है डेटा आर्काइविंग और फॉरवर्डिंग का, यानी कि वो पुराने डेटा को कलेक्ट करते हैं, हाँ इस डेटा का एक्सपायरी डेट आ रहा है, चलो वो एक्सपायर हो उससे पहले उसको कॉपी करके आगे लेते चलो। तो मैग्नेटिज्म के साथ सबसे बड़ा यही Problem है, हार्ड डिस्क के साथ भी वही होता है और टेप के साथ भी वही होता है। फिर हो गया आपका एसएसडी, आपका जिसे हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रॉन गेट, यानी कि फ्लैश मेमोरी एक्चुअली है क्या, वो इलेक्ट्रॉन को एक जगह फंसा के रखा है। अब इसका ये सबसे बड़ा Problem है कि ये स्टेबल नहीं है, ये तो मैग्नेटिक से भी कम स्टेबल है, यानी कि खुद ब खुद उड़ जाएगा। और जो लोग गर्म जगह पर रहते हैं उनका है कि भाई अगर आप एसएसडी में कोई डेटा रखे हैं और वो डिस्कनेक्ट कर दिए और वो भूंज गया, मान लीजिए गाड़ी में आपका पड़ा रह गया जहाँ वो बहुत गर्म हो गया, नहीं रहेगा डेटा ज़्यादा दिन, एक दो साल के अंदर ही स्वाहा हो जाएगा। तो हिसाब वही समझिए कि इसीलिए आप मेमोरी कार्ड में डाल के एसएसडी में डाल के सोचे कि अब ये निश्चिंत रहेगा, वैसा नहीं होगा, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन गेट जो है, इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे लीक कर ही जाएगा, वो स्टेडी स्टेट पे आ जाएगा और आपका डेटा स्वाहा हो जाएगा। तो ये तो हो गया फिजिक फिजिक्स का लिमिट कि आपको दस साल से आगे जाने नहीं दे रहा ये सब चीज़। फिर दूसरा एक चीज़ ये समझिए कि अगर आप बोलते हैं कि मैं सर्वर बनाता हूँ, दो सर्वर बनाता हूँ, जैसे आप देख लीजिए लाइनस टेक टिप्स के केस में तीन सर्वर उन्होंने बना के रखा हुआ है, और सर्वर में सबसे बड़ा उनका Problem क्या होता है, इंसान, यानी कि जो इस्तेमाल कर रहा है वही उस सर्वर के लिए सबसे बड़ा खतरा है। ऐसा क्यों? कारण ये समझिए, यूज़र जो है सबसे बड़ा एक्सीडेंट करता है, यानी कि एक्सीडेंशियल डिलीटन, आप कुछ भी डिलीट कर दिया। और अभी आप लोगों में से कितने लोग हैं जो एक्चुअली डिलीट दबाते हैं और कितने लोग हैं जो शिफ्ट डिलीट दबाते हैं, आदत पड़ गया है शिफ्ट डिलीट रिसाइकल बिन का, तो रिसाइकल भी नहीं कर सकते कोई चीज़। तो हिसाब वही समझिए कि इंसान ही सबसे बड़ा खतरा है उसके लिए कि गलती से आपने फाइल डिलीट कर दिया। मतलब लाइनस टेक टिप्स के केस में कहिए, वो लोग पूरा एक सर्वर रखते हैं जिसका सिर्फ एक काम है, कोई भी फाइल डिलीट मत होने दो। मतलब अगर फाइल मेन, मतलब जो उनका मेन वॉल्ट है उसमें आता है, वो फाइल तो क्लोन कर लेते हैं, और अगर वॉल्ट से डिलीट किया गया ये डिलीट नहीं होने देता है। नहीं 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 नहीं, नहीं हमें पता है कि आप गलती की हो, आप आ जाओगे एक घंटे बाद, हाँ आ, हाँ आ गया, फाइल उड़ा था ना, लो फाइल वापस लो। तो ये समझ लीजिए बहुत बड़ा बात है। और सबसे बड़ा बात होता है कि आपको अगर मैं तुरंत डिलीट किया तुरंत रिकवर कर सकता हूँ, हाँ कर सकते हैं, क्योंकि डिलीशन का सीधा मतलब होता है कि आपका जो मेमोरी फोल्डर है उसमें ये बता दिया जाता है कि ये आ, मतलब समझिए एक इंडेक्स है, वो इंडेक्स को रीराइट कर देते हैं कि ये इंडेक्स खाली मान लो, लेकिन वहाँ एक्चुअली जाके कुछ रीराइट नहीं कर रहा। लेकिन अगर मान लिया आपने कॉपी पेस्ट कर दिया उसके बाद कुछ, जिसे कहते हैं ओवर राइट, तब तो वो डेटा गया, वो गया, वो डेटा चला गया, वो कभी था ही नहीं वो डेटा। तो ये समझ लीजिए ये यूज़र से ही होता है। सबसे बड़ा कारण है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फाइल उड़ता है कि वो खुद ही डिलीट कर देते हैं। अरे मैंने सोचा था दूसरे इसमें था, एस एस डी में था, पहले वाले से डिलीट किया लेकिन दूसरे वाले में चेक नहीं किया, बाद में गए अरे इसमें भी नहीं है। और अगर मान लीजिए तुरंत आप नहीं चेक कर पाए और ओवरराइट कर दिया उस जगह पर कुछ और लिख दिए तो, तो वो डेटा परमानेंटली गया। तो ये सबसे कॉमन कारण है लोगों का डेटा उड़ने का। फिर होता है कि ये सब तो हो गया आपके साइड से गलती करने का। फिर होता है कि मालवेयर लग सकता है, वायरस हो, आपका रूट वेयर हो, कुछ भी किट हो, क्योंकि जो भी चीज़ एक्टिव है इलेक्ट्रॉनिकली चल रहा है उसमें कुछ लग सकता है। और रैंसमवेयर समझ लीजिए बड़े बड़े इंटरप्राइज को रुला दे रहा है, कैनन जैसे कंपनी को रैंसमवेयर लग रहा है, उड़ा डाल रहा है उसका पूरा फोटो बैकअप। तो आप और हम कौन खेत की मूली है। तो ये समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि जो भी चीज़ जो चल रहा है कंटिन्यूसली और नेटवर्क से जुड़ा हुआ है वो ये सबसे भी वनरेबल है। तो इसीलिए ये सोच के चलना कि मैंने नैस बना लिया, पहली बात जो लोग एक नैस बना के चल रहे हैं उनका कोई डेटा नहीं है, वो भगवान भरोसे ही है, उड़ता ही है। नैस में सब लोग सिर्फ ये सोचते हैं कि हार्ड डिस्क उड़ने से कुछ नहीं हुआ, अरे भाई पावर सप्लाई तो एक ही है, सीपीयू तो एक ही है, रैम तो एक ही है, तो वो सब उड़ेगा तो आप क्या करेंगे? क्योंकि समझिए बीच में सिनोलॉजी का एक पूरा बैच खराब निकला था जिसमें सिनोलॉजी के खूब सारे उन्होंने नैस भेजे, अच्छी कंपनी है, रेपुटेशन ब्रांड का था, लेकिन सबका पावर सप्लाई खराब होने लगा। अब रहा बात कि रेड अरे है, आप हार्ड डिस्क खोल के किसी और में लगा के पढ़ नहीं सकते कि उस डेटा के आपको जब तक पूरा रेड अरे नहीं हो तो लटक गया, सबका डेटा लटक गया, क्योंकि एक ही नैस था। तो वही समझिए, अब अगर आप ऐसा चल रहे हैं कि मेरे पास एक नैस है उससे सब हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला, आप भगवान भरोसे ही है। तो यही है सबसे बड़ा खतरा। पहला तो आप खुद ही डिलीट कर देंगे, और अगर आप कुछ रख रहे हैं तो मतलब मैग्नेटिज्म उसे उड़ा डालेगा, इलेक्ट्रॉन गेट का तो कोई भरोसा है ही नहीं, और मालवेयर रैंसमवेयर तो बचा खुचा समस्या भी सॉल्व करता है। तो इसी सब कारण से फिक्स है कि आपका डेटा आज नहीं तो कल उड़ ही जाएगा। तो बात करते हैं इससे बचने का क्या उपाय है। बचने का उपाय है Worm Media, यानी कि write once read many media. ये सब पहले बहुत इस्तेमाल होता था, अभी भी इस्तेमाल होता है, जो लोग को डेटा सीरियसली रखते हैं वो अभी भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वही समय ये जो मैंने आपको एल टी ओ टेप बताया, इसी पे पूरा समझिए पूरा कॉर्पोरेट वर्ल्ड इसी पे चल रहा है। आप सुपर Computer देखते हैं उसको बैकअप कैसे करते हैं, इसी में करते हैं। क्यों करते हैं कि अगर कोई रैंसमवेयर घुस गया उनके सुपर Computer में, वो टाइम नहीं वेस्ट करेंगे कि इसको डिक्रिप्ट करने, सीधे फॉर्मेट मारो मारो एकदम तुरंत फॉर्मेट मार दो सब, हाँ फटाफट टेप से डेटा रिकवर करने लगेंगे। फुर्स टाइम नहीं है उनके पास कि भाई मेरा सुपर Computer डाउन हो गया। तो ये सब में क्यों, ये सब में क्यों नहीं लगेगा कुछ, क्योंकि ये फिजिकली डिस्कनेक्टेड रहता है, मतलब एक अलग जगह पे अलग चीज़ रखा हुआ है, इसको आसमान से तो वायरस नहीं कूदेगा ना। तो इसीलिए ये सब पे बहुत खर्च करती है, सारे कॉर्पोरेट वर्ल्ड इसी पे खर्च करती है। हमारे गेमिंग स्टूडियो में भी गेम का बैकअप सब इसी सब पे रखा जाता था, और वो कहिए मतलब हर हफ्ते हफ्ते बैकअप बन बन के अलग रहता था। तो मान लीजिए अगर कुछ एकदम गंदा भी लग जाए कि पूरा का पूरा सर्वर उड़ा डाले तो भी हम लोग को सिर्फ एक हफ्ते का लॉस होगा। और जो जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनी रहती है वहाँ तो एक एक दिन का ही लॉस हो सकता है, आपको उससे ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि हर दिन को रात को बैकअप बनाया जाता है। तो यही सब समझिए, राइट वंस रीड मेनी। तो ये तो राइट वंस रीड मेनी नहीं है, लेकिन जितने Optical Disc हो गए, चाहे आपका सीडी हो जाए, डीवीडी हो जाए, Blu ray हो जाए, ये सब राइट वंस रीड मेनी होता है। यानी कि अगर आप जैसे इस तरह का डीवीडी का पैक खरीद लिया है और इसमें अगर आप राइट कर देते हैं दोबारा आप उसे डिलीट नहीं कर सकते, छेड़खानी नहीं कर सकते। तो इसका फ़ायदा होता है कि एक बार आपने डाल दिया तो वो डेटा अब जाएगा नहीं, तो आपके Computer में रैंसमवेयर लगे, आपका Computer मालवेयर हो, हार्ड डिस्क उड़ जाए, उस सबका कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और ये यूज़र का भी रिस्क हटा देते कि आप गलती से डिलीट कर दिए, वो नहीं होना। टेम्पर प्रूफ भी कर देता है कि ऐसा नहीं कि डिस्क को कोई तोड़ नहीं सकता, लेकिन अगर डिस्क को कोई तोड़ता है तो पता चल जाएगा। जैसे मान लीजिए कंपनी का बैकअप आप बनाए रहा हो डिस्क में और डिस्क देखो ए टूट रहा है, ऐसे तो नहीं है डिस्क रखे रखे टूट जाएगा, किसी ने तोड़ा है तो आपको पता चल जाएगा भाई कंपनी में कोई गड़बड़ है। और ये लॉन्ग टर्म स्टेबल होता है। ये बात ज़रूर समझिए कि जितने भी Worm Media जो ढंग से बनाए जाते हैं वो सब ऐसा बनाया जाता है कि उसमें डेटा एक बार आपने डाल दिया वो खुद ब खुद गायब नहीं हो जाएगा हार्ड डिस्क के जैसा कि और भैया मैग्नेटिज्म डीमैग्नेटाइज हो गया, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन लीक हो गया, वैसा नहीं होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि डेटा आपने रख दिया खुद ब खुद वो नहीं उड़ेगा। जैसे सी डी डी वी डी काफ़ी लोगों का शिकायत था कि वो उतना नहीं चलता, कारण ये है कि C D D V D, C D तो बहुत कमज़ोर था, डीवीडी जनरली चलना चाहिए, लेकिन अगर आपका डीवीडी नहीं चल रहा है तो दो केस हो सकता है। पहला, जो मटेरियल आप इस्तेमाल कर रहे हो, मतलब डिस्क जो है उसकी क्वालिटी बहुत ख़राब है, ऑब्वियसली आप नहीं चेक कर सकते, जो कंपनी बना रही वही जानती है कि उसमें क्वालिटी में कितना कॉस्ट कटिंग किया गया है। दूसरा, वहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा है। अगर आप इसे कोई भी डीवीडी, नॉर्मल चीप डीवीडी भी ले लें, उसे ह्यूमिडिटी से बचा सकते हैं, यानी कि आपने पूरा ये बॉक्स लिया, इस बॉक्स को एक प्लास्टिक में डाल दीजिए, ठीक है, उसके उस प्लास्टिक के अंदर आप डेसिकेंट डाल दीजिए, जो जूता में आप देखते हैं ना छोटा छोटा वाइट पाउच आता है, उसको डाल दीजिए खूब सारा, फिर एक और प्लास्टिक ले उसके अंदर और डाल दीजिए, ऐसे ऐसे करके अगर तीन परत आप बना देते हैं और उसे एक मेटल बक्सा में रख देते हैं कि धूप ना पड़े उस पर, बहुत लंबा चलने वाला है, मतलब आपका उम्र ता उम्र तक चल सकता है। और ऑब्वियसली कोई नहीं कहेगा कि एक ही डीवीडी बनाइए, अगर इंपॉर्टेंट फाइल है तो उसका <laughs> दो तीन बनाइए और ऐसे दो जगह पे रखिए, अलग अलग जगह पे, एक घर में नहीं, मतलब एक यहाँ रखिए फिर अपने किसी ताई हुई की जगह पे दे दीजिए, तब ये लॉन्ग टर्म स्टेबल देता है, यानी कि मतलब आपके लाइफ के बुढ़ापे में भी आपको मिल जाएगा इसका। और इसमें ये सबसे बड़ा फायदा होता है कि अगर सही से लोग इसको करते हैं तो ये ह्यूमन लाइफ स्पैन क्रॉस कर सकता है, यानी कि आप जब तक जिंदा हो तब तक उसका टेंशन नहीं है, मतलब आपका डेटा आपके साथ चलता रहेगा, आपसे पहले टॉय नहीं होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मतलब ये एल टी ओ में ऐसा नहीं होता, लेकिन एल टी ओ जितनी भी कंपनीज पे इन्वेस्ट करती है वो सब मतलब समझिए आर्काइव करते रहते हैं कि हाँ ये टेप का पाँच साल हो रहा है, चलो एक बार डेटा चेक कर लो, डेटा सब चीज़ सही है, नहीं डेटा गड़बड़ है, दूसरा मतलब सर्वर से निकाल के डेटा इसे रीराइट करो, डबल चेक करो, फिर अगर टेप में बार बार आ रहा है रीराइट कर रहा है, ठीक है टेप फेंको, नया टेप लगाओ। तो ऐसे ऐसे करके मेंटेन करना पड़ता है, ये ऐसा चीज़ नहीं है कि बस किए और भूल गए। तो ये एल टी ओ का ये साइड इफेक्ट को देख के सोनी और पैनासोनिक एक नया मीडियम उतारी है जो Optical Disc Archive है। ये एल टी ओ जैसा ही है लेकिन उससे थोड़ा कम कैपेसिटी का, इसका सबसे हाईएस्ट कैपेसिटी था फाइव पॉइंट फाइव टेराबाइट्स का, तो लेकिन ये वार्म है, यानी एक बार आपने इसमें डेटा लिख दिया उसका कुछ नहीं होने वाला जब तक आप फिजिकली नहीं तोड़ दो। तो Worm Media ही हम ये मतलब समझिए लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी का एक ही ऑप्शन है Worm Media की, जिसको आप गलती से ना कुछ कर सकते, जिसे कोई रैंसमवेयर लॉल नहीं कर दे, ये सब यही इकलौता ऑप्शन है। तो बात करते हैं Blu ray में। सबसे हिसाब याद से समझिए कि आजकल सब लोग कहेंगे सर सी डी का तो कोई मतलब नहीं, सी डी अगर आप इस्तेमाल करो तो भगवान जाने आप क्या करो, सात सौ एम बी में क्या हटेगा मैं नहीं पता। आ, लेकिन डीवीडी आप कहिए सिंगल लेयर डीवीडी मैंने तो ये खरीदा था, ये तो अभी भी अवेलेबल है। डुअल लेयर का दाम बहुत बढ़ गया, लेकिन ये हज़ार रुपये में हमको मिला था डी वी डी आर पचास, कहिए मतलब बारह सौ तेरह सौ में आपको मिल जाना चाहिए। लेकिन हाँ डुअल लेयर का दाम बहुत बढ़ गया है। डुअल लेयर मैंने एक तो देखा printable, मतलब जिसके ऊपर आप इंकजेट प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं, उसका दाम था करीब आठ हज़ार रुपया, पचास था। आ, लेकिन हाँ वो eight point five G B, eight point five G B में आप काफ़ी चीज़ लिख सकते हैं। और फिर आपको हो गया कि नहीं मुझे Blu ray और डेटा चाहिए, तो आपके पास दो ऑप्शन आएगा, Blu ray का सिंगल लेयर ले लीजिए, डबल लेयर भी आता है लेकिन उतना पॉपुलर नहीं है। सिंगल लेयर आपको पच्चीस जी बी देगा, डुअल लेयर आपको ये देगा, क्या बोलते हैं आपका फिफ्टी जी बी देगा, या बहुत खर्च कीजिए ये हंड्रेड जी बी तक आप जा सकते हैं। और एक मतलब ये हंड्रेड जी बी आप Computer में डालेंगे तो कहेगा नाइन्टी जी बी, बोले भाई दस जी बी का क्या हुआ, वो समझिए कैपिटल बी गिन रहा है, Computer आपका स्मॉल बी में गिनता है, तो ये थाउजेंड थाउजेंड करके गिन रहा है, ये थाउजेंड ट्वेंटी फोर करके गिन रहा है, ये सब में होता है। इसीलिए आप चार टेराबाइट का कोई हार्ड डिस्क लगाते हो कभी चार टेराबाइट नहीं होता ना, कारण वही है। ये ऐसा नहीं कंपनी आपको लूट रही है, वो मतलब काउंटिंग एरर है, हर कंपनी करती है, तो आप लोग थक गए इसके पीछे।
फिर अगर आप सोनी का भी एक दो रिलीज़ होता है जो one twenty five G B का डिस्क है, लेकिन वो अगर आप Computer में डालेंगे वन फिफ्टीन जी बी तक मिलेगा। ये एक डिस्क का दाम थोड़ा महंगा होता है, ये सब समझिए पच्चीस सौ रुपये का एक डिस्क आता है। लेकिन इसमें ये M-Disc के बारे में मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। M-Disc का बात ये समझिए कि जे जे सी बी मतलब जे एल बी ये मतलब जो कंपनी बहुत पहले से मीडिया में काम करती थी, यानी सी डी डी वी डी ये सब बहुत पहले से चल रही थी कंपनी, वो कंपनी बैंकरप्ट होने लगे, मतलब ऑप्टिकल मीडिया उतना चला नहीं, चला नहीं मतलब एज इन चला, लेकिन बाकी सब कंपनी धो दी इसको। तो वो उनका उन्होंने एक डेवलपमेंट किया था पेटेंट का कि जो मैंने आपको बताया कि जो लेयर है वो मॉइस्चर से बहुत वनरेबल है, और बात है कि उसमें जो बनाया गया वो उतना टिकाऊ चीज़ नहीं है, वो एक डाई है जो आपका इसमें राइटेबल मीडिया, री राइटेबल में कभी डेटा मत स्टोर कीजिए, री राइटेबल यूज एंड थ्रो होता है, री राइटेबल में कभी मत कीजिए डेटा, आपका राइटेबल एटलीस्ट कुछ साल तो चल ही सकता है। तो राइटेबल जितने मीडिया होते हैं उसमें एक ऑप्टिकल डाई होता है, ऑर्गेनिक डाई होता है, तभी वो लेजर्स उसमें आप एच कर पाते हैं। फ़ायदा आप लेज़र से एच कर पाए, साइड इफेक्ट वो इतना आसान नहीं इससे एच हो गया, यानी कि कुछ भी और उसको ख़राब कर सकता है, यानी मॉइस्चर उसको ख़राब कर सकता है, थोड़ा मोड़ा स्क्रैच ख़राब कर सकता है, या उसका जो लैमिनेट है यानी कि दो परत को जोड़ के जो बनाया गया वही खुल सकता है, वो मतलब फिजिकली उतना टिकाऊ नहीं है। तो M-Disc कॉर्पोरेशन यानी जे जे एल बी, मैं बार बार ब्रांड भूल जा रहा हूँ, उस कंपनी ने मतलब एक बैकग्राउंड में रिसर्च करके बनाया था एक मटेरियल जो मेटल मतलब समझिए इनऑर्गेनिक था, ऑलमोस्ट पत्थर जैसा। साइड इफेक्ट उसको बहुत तगड़ा लेजर चाहिए, इसलिए यानी आपका जो प्लेयर हो, जो भी प्लेयर आप खरीद रहे हैं उसमें M-Disc का लोगो हो, जैसे मैंने ये खरीदा है इसमें M-Disc का लोगो है, तभी ये उस पर एचिंग कर सकता है। मैंने ये दोनों डिस्क ऑर्डर कर दिया है, जब आएगा तो मतलब बाहर से आ रहा है तो टाइम लगेगा आने में, उसके बाद मैं आप लोगों को और डिटेल बता पाऊँगा। तो हिसाब ये रहता है कि एच करना इसमें मुश्किल रहता है। फ़ायदा जितना डिफिकल्ट है ये खुद ब खुद नहीं उड़ेगा। और इसमें यूएस आर्मी का डेटा टेस्टिंग है कि वो लोग आर्काइवल मीडिया को टेस्ट करते हैं, इनका हिसाब आया कि हज़ार साल तक इसका कुछ नहीं होने वाला। अब वो कैसे टेस्ट किए, जनरली कहते हैं एक्सेलरेटेड एजिंग, यानी कि इन्हें एक चेंबर में रखो जिसमें खूब ह्यूमिडिटी डाल दो, खूब टेम्परेचर बढ़ा दो, खूब अल्ट्रावायलेट से एक्सपोज करो। तो जितना चीज़ उन्होंने किया, हिसाब ये आया कि ये सब डिस्क बहुत लंबा चलता है, मतलब लोड नहीं लेना है जनरली जब तक कुछ गड़बड़ ना, अब क्योंकि कोई ये भी एक मशीन चीज़ है, बनाया ही जा रहा है, हो सकता है कि आपको एक डिफेक्टिव पीस मिल गया और वो एक साल के अंदर उड़ गया, लेकिन जनरली ये सब बहुत टिका टिका हुआ था, तभी इसको US government as a good rating दिया कि नहीं इस पर आप थोड़ा भरोसा कर सकते हैं। तो M-Disc करके यह है लॉन्ग टर्म आर्काइव वाला, और आम लोग इसे अचीव कर सकते हैं। एल टी ओ टेप सबसे बेस्ट होता है बैकअप के लिए, मतलब क्योंकि वो पूरा एक इंडस्ट्रियल सेक्टर है। तो एल टी ओ टेप का मैं अगर दाम देखूंगा तो आपको अराउंड कहिए चार से पाँच हज़ार रुपये में छः टेराबाइट मिल जाएगा। तो, तो उस, उसी को क्यों नहीं इस्तेमाल करते। टेप छः से सात हज़ार रुपये में मिलेगा। ड्राइव जिसमें वो टेप चलेगा उसका दाम दो लाख रुपये से नीचे स्टार्ट ही नहीं होता, इसीलिए कोई उसको घर में इस्तेमाल नहीं करता, उसका दाम बहुत ज़्यादा है। आ, मतलब टेप तो सस्ता है लेकिन ड्राइव बहुत महंगा है, आ, तो इसी कारण से उसको आम लोग नहीं इस्तेमाल करते, लेकिन ये आम लोग छू सकते हैं। हाँ, डिस्क आपका महंगा है, पर गीगाबाइट देखें बहुत महंगा है, लेकिन इसका दो फायदा है। पहला, ये पैसिव है, यानी कि एक बार जब इसमें राइट कर दिया गया, वर्म है, छेड़खानी नहीं की जा सकती, आ, और लॉन्ग टर्म स्टेबल है, मतलब कि जो कैसेट्स हैं जिसमें आपका पूरा सर्वर बैकअप्स किए जा रहे हैं, उसमें खुद लिखा हुआ है, मतलब एल टी ओ टेप आप खरीदिए उसमें लिखा रहता है भैया only trusted for fifteen years maximum thirty, thirty के बाद तो खुद ही स्वाहा हो जाएगा। ये सब की रेटिंग थाउजेंड तक जा रही है, तो थाउजेंड तो मान लीजिए नहीं चलेगा, लेकिन एटलीस्ट आपके लाइफ स्पैन तो चल ही सकता है। इसीलिए आम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हो। हिसाब यही है कि आप इसे बनाइए, मतलब एक बार डेटा राइट कीजिए, वेरीफाई कीजिए, चेक कर लीजिए दूसरे प्लेयर में डाल के या कहीं करके कि क्या इसमें एक्चुअली फाइल आ गया है, सब चीज़ सही है, करप्शन है। उसके बाद स्टोर कीजिए। ऑब्वियसली आग वाले जाने, जनरली लोग इसे फायर प्रूफ वॉल्ट्स में रखते हैं, यानी कि मतलब छोटा सा बक्सा आता है जिसमें आग जनरली कुछ नहीं कर पाता, उसमें रख देते हैं और भूल जाइए। यही आपको करना है इसमें, मतलब एक बार बनाइए, चेक कर लीजिए, स्टोर कर दीजिए अच्छे से और उसके बाद भूल जाइए। और इसमें यही समझिए कि अब आप कहोगे कि कल को Blu ray प्लेयर मिलेगा कि नहीं, इसका लोड नहीं लेना है, क्योंकि Blu ray बहुत सक्सेसफुल नहीं भी रहा, लेकिन सक्सेसफुल इतना हुआ कि इस पर पिक्चर्स आने लगे, यानी कि जैसे आप ये पिक्चर खरीद सकते हैं, ये Blu ray मेरे पास नहीं है, ये है अल्ट्रा एच डी, यानी कि ये हंड्रेड जी बी वाला डिस्क पे आता है, ये है four K ultra H D disc सब है, ये सब आने लगा। और अभी आप कहेंगे पुराना डिस्क के बारे में बात करें, जैसे ये वी सी डी, पुराना मेरा वी सी डी सब है, ये सब तो अभी भी चलता है, हमको अभी भी कोई, इसीलिए मैं इस पर भरोसा कर पाता हूँ कि 2007 में ये पैकेज किया गया, 2007 में, 10 2007 में पैक किया गया, अभी भी चलता है ये डिस्क। ऑब्वियसली यूजलेस है, मतलब इसका वीडियो क्वालिटी बहुत ख़राब है, लेकिन चल रहा है, अभी भी चल रहा है। और आप कहोगे कि अच्छा ये तो स्टैम्प्ड डिस्क है तो चलता है, जो मैंने बहुत सारे डिस्क राइट किए हुए थे उसमें ऑब्वियसली कोई यूजफुल चीज़ नहीं डाला था, मैं बेवकूफ़ था उस टाइम पे, लेकिन वो सब अभी भी चल रहा है। टॉम एंड जेरी का शो में किसी ने ये किया हुआ था, मेरे घर में राइट किया हुआ था डीवीडी में, वो अभी भी चल रहा है, हो गया उसको दस साल से ज़्यादा हो चुका है। तो हिसाब वही समझिए कि, और सीडी है, डीवीडी है, आपको लोड तो नहीं लेना, सब चलता है। Blu ray का भी वही समझिए कि चूँकि ब्रांडेड कंपनी इस पर कई सौ, मतलब करीब पच्चीस सौ मूवीज़ इस पर पोर्ट किए जा चुके हैं, ये इतना बड़ा मीडियम है कि इसको कई कंपनी सपोर्ट कर रही है, चाहे वो आपका एल जी हो, चाहे पाइनियर हो, चाहे आसूस हो, बहुत सारी कंपनी बना रही है, यानी कि ऑन द स्पॉट गायब नहीं होने वाला, आपको उसका लोड नहीं लेना कि वो एक ख़त्म भी हो जाए। और चूँकि इसका इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा है कि मान लीजिए पचास साल बाद आपके पास नहीं रहा, थोड़ा सा पैसा देके बहुत सारी आर्काइवेबल कंपनीज होंगी उस टाइम पे जो आराम से आपका डेटा रिकवर कर देंगे। सोचिए ना, अभी तक हम लोग को वाइनल प्लेयर मिल जाता है, तो उसका टेंशन मत लीजिए, क्योंकि ये इतना बड़ा इंडस्ट्री बना, इतना सक्सेसफुल रहा कि कॉमन पार्ट बन गया कि यानी मिल ही जाएगा। अभी तक आप खोजेंगे तो आपको ये वी एच एस टेप मिल जाता है, तो इसीलिए Blu ray में आपको स्टोर करने में ये मत सोचिए कि अरे पच्चीस साल बाद क्या होगा, मिल जाएगा, थोड़ा दिक्कत होगा, थोड़ा हाथ पैर मारना पड़ेगा, लेकिन मिल जाएगा। और डेटा अगर इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए लोग हाथ पैर मारते हैं। तो मैंने आइडिया बताया, तो अब बात बताऊँ खरीदें क्या। खरीदने पे सब में ये समझिए कि आपके पास दो ऑप्शन आता है। पहला तो या एक्सटर्नल वो ले लीजिए Blu ray ड्राइव, या तो मेरे तरह इंटरनल लीजिए। इंटरनल लिया मैंने इसलिए क्योंकि यही अवेलेबल था सबसे आसानी से, और इंटरनल लेने का ये फ़ायदा होता है Computer के अंदर लग जाता है, ज़्यादा हुआ नहीं है। एक्सटर्नल लेते हैं यू एस बी थ्री वाला खोजिएगा, ताकि थोड़ा सा महंगा होता है, लेकिन हाँ वो भी ठीक ठाक काम करता है। वो आप दोनों पे जनरली लोग कहेंगे कि अगर आप लैपटॉप पे ज़्यादा काम करते हैं एक्सटर्नल खरीदिए, पीसी में काम करते हैं, और आपका पीसी में आजकल वाले नए पीसी में तो आता भी नहीं है वो फाइव इंच का बे आता ही नहीं, आप लगा भी नहीं सकते, लेकिन आपके पास है तो इंटरनल ले लीजिए। और अगर आप रिपिंग करना चाहते हैं कि मैं जैसे ये डिस्क है इसको कॉपी करना चाहता हूँ, कॉपी नहीं हो सकता, तो ये सब करना चाहते हैं तो आपको मेक एम के वी ऐसे करके मेक एम के वी आप लिखिए, उसमें एक ड्राइव का आपको लिस्ट मिल जाएगा कि ये सब ड्राइव का फर्मवेयर क्रैक किया जा चुका है, वो सब खरीद लीजिए। उस, उस मतलब उनका पंद्रह सोलह ऑप्शन है, उस पंद्रह सोलह ऑप्शन में से कुछ खरीदिएगा तो वो आपका आराम से रिपिंग हो जाएगा। आ, और ये मतलब आप इसमें कुछ भी जब आपको ये बनाना है तो M-Disc वाला ही लीजिएगा ताकि लॉन्ग टर्म बैकअप कर सके। और इसमें मैं खुद से अपना पैसा लगा रहा हूँ तो आपको लंबे समय बाद बता पाऊँगा। और ये बात ज़रूर समझिए कि सारे डिस्क में ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप खरीद सकते हैं जिसमें वाइट इंक जेटेबल डिस्क आता है, यानी कि डिस्क के ऊपर में एक परत रहता है जिसमें आप इंक जेट प्रिंटर से प्रिंटिंग कर सकते हैं। बहुत सारे प्रिंटर में होता है, आपके साथ पास शायद प्रिंटर हो जिसमें आपको ध्यान से नहीं पता हो कि उसमें एक ट्रे है, वो ट्रे में डिस्क लगाइए और अंदर डाल दीजिए, वो प्रिंट कर देगा। तो ये सब आप खरीद सकते हैं कि मतलब आप जैसे ये मैं सोच रहा हूँ कि अगर M-Disc के साथ अच्छा एक्सपीरियंस रहा तो मैं ये खरीदूंगा। ये है M-Disc का बी डी एक्स एल, यानी कि मतलब कहिए एक एक डिस्क नाइन्टी जी बी का है, पच्चीस डिस्क है, मतलब दाम बहुत ज़्यादा है, करीब तीस हज़ार रुपये है, लेकिन हाँ इंक जेट printable है, यानी कि अगर मैं प्रिंटर खरीद लेता हूँ जिसमें मैं प्रिंट कर सकता हूँ तो बैकअप भी बनाऊँगा, बैकअप के ऊपर पूरा उसका अच्छे से ये कर सकता हूँ, मतलब लेबलिंग कि मतलब खो नहीं जाए कि अरे ये डिस्क में है क्या, बार बार सबको डिस्क में डालने का ज़रूरत नहीं पड़े, हाँ ये डिस्क में यही मैंने बर्न किया था। तो वो भी मतलब एक अगेन एड ऑन है। और इससे आप ये भी कर सकते हैं, अगर आप फोटोग्राफी या उसका इंडस्ट्री है तो आप इसमें लोगों को सेल कर सकते हैं कि हमारा डिस्क जो है आपको हम पहली बात आपको प्रिंट करके दे रहे हैं, आपको अच्छा लगेगा देखने में, दूसरी बात लॉन्ग टर्म चलेगा, तो आप कर सकते हैं। और फिर भी ये सब के बाद ज़रूर याद रखिए कि अभी भी आपको फॉलो करना है three to one of backup, यानी कि तीन कॉपी होना चाहिए, दो अलग जो है ये मीडियम में होना चाहिए, यानी एक हार्ड डिस्क में रख लीजिए, एक डिस्क में रखिए, और एक ऑफ साइट हमेशा होना चाहिए कि आपके घर में ना हो, दूसरे जगह पे हो, या आपका अगर जैसे ऑफिस में है तो और दूसरे ऑफिस में हो, दूसरे ब्रांच में हो, मतलब ये थ्री टू वन मिनिमम है। तो ये ज़रूर समझ लीजिए कि मैं यहाँ डिस्क में बोल रहा हूँ तो ऐसा नहीं कि सिर्फ डिस्क में डालिए और भूल जाइए, थ्री टू वन आपको अभी भी फॉलो करना। हाँ, डिस्क एक अच्छा ऑप्शन देता है, और जो जो डॉक्यूमेंट बहुत सीरियस है, जैसे कि शादी उदी का वीडियो हो गया, बच्चे बच्चे का कोई फोटो, मतलब जो पहला कदम उदम का लोग कैप्चर कर लेते हैं, वो सब अगर आप लंबे समय तक रखना चाहते हैं, डिस्क एक अच्छा ऑप्शन है। दो दो डिस्क बना के दो अलग जगह पर रख देते हैं तो चांसेस है कि बहुत साल बाद भी आप उसमें से कुछ ना कुछ रिकवर कर ही लेंगे। और अगर आपको printable मिल जाता है तो खोजना आसान रहेगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन ऑप्टिकल मीडिया 2022 के बारे में कि क्या आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया, अगर ऐसा है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों से शेयर कर दीजिए, इससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं ऐसा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखिए, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।